हेलो स्टूडेंट, मैं सिद्धार्थ मिश्रा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस ऑनलाइन चैनल में जिसका नाम है COMMERCE ACADEMIC POINT। थोड़ा सा आगे बढ़ूं आपके साथ तो मैं आपको बता दूं, ये बेसिक फंक्शंस ठीक है, हमने बोला POS DC, planning, organising, staffing, directing and controlling, लेकिन एक और बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शंस होता है, जनरली हम उसे बेसिक फंक्शंस में नहीं रखते हैं, बट जैसे बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिसे बोला ना जाए लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उसी प्रकार से एक ऐसा फंक्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है हर मैनेजमेंट का, जिसे एसेंस ऑफ मैनेजमेंट बोला है। एसेंस मतलब आप समझते हैं, एक तरीके से शरीर में जैसे प्राण होते हैं, प्राण, आत्मा, उसी प्रकार से मैनेजमेंट का आत्मा आप समझ लीजिए एक और फंक्शन है जिसकी चर्चा यहां नहीं हुई बट अब मैं करने वाला हूं, एंड that is coordinations. ये शब्द आपने पहले भी अपने जीवन में बहुत बार सुना होगा, कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन का मतलब कोऑर्डिनेट करना, एक समन्वय बनाना। जैसे जब बहुत ग्रुप में कोई काम होता है, टीम में काम होता है, तो टीम के बीच में कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी है। आप क्रिकेट मैच देखते होंगे या कोई भी गेम आपको जो पसंद होगा आप देखते होंगे, जब एक बाउंड्री के पास से एक थ्रो फेंका जाता है तो देखेंगे ऑटोमेटिकली विकेट के पीछे कोई ना कोई दौड़ करके आ जाता है ताकि उस बॉल को पकड़ करके, अगर वो मिस करे स्टंप पे तो वो पकड़ करके उसको मार सके। यानी क्या कर रहा है, कोऑर्डिनेट कर रहा है, यानी एक व्यक्ति के काम को दूसरा व्यक्ति कोऑर्डिनेट कर रहा है ताकि एक फाइनल रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट जो वो रनर है उसको आउट करना, यही उनका फाइनल रिजल्ट है, वही उनका उद्देश्य है। तो उसको आउट करने के लिए एक फेंके गए थ्रो पर जब दूसरा व्यक्ति पीछे से आकर के उसे पकड़ता है तो वो उसको कोऑर्डिनेट कर रहा है। उसी प्रकार से ऑर्गेनाइजेशन में आपने अभी तक के क्लास में सीख लिया होगा, बहुत सारे काम होते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, बहुत सारे मैनेजर होते हैं, तो सबका एक उद्देश्य पूरा हो उसके लिए सब अलग-अलग रास्ते पे नहीं चल सकते, सबके काम आपस में कोऑर्डिनेटेड होने चाहिए। यानी एक व्यक्ति को यह देखना पड़ता है कि वो जो कर रहा है कि मुझे क्या करना पड़ेगा कि उसको सपोर्ट मिले, उसको क्या करना पड़ेगा कि इस डिपार्टमेंट को सपोर्ट मिले, और ये सारा सपोर्ट और कोऑर्डिनेशन इसलिए होता है, यूनिटी इसलिए दिखाई जाती है ताकि ऑर्गेनाइजेशन का कॉमन गोल प्राप्त हो जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये, ये लंबा टॉपिक भी है जिसके ऊपर बहुत सारी चर्चाएं हम लोग को करनी है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है और आसान भी है, क्योंकि कोऑर्डिनेशन हम अपने हर जगह देखते हैं। जहां भी एक से अधिक लोग हैं, जहां टीम में कोई काम होता है तो वहां कोऑर्डिनेशन आत्मा है उस टीम का। तो इसलिए मैनेजमेंट के अंदर भी हम लोग बोलेंगे क्या है कोऑर्डिनेशन, आत्मा है मैनेजमेंट की। आप आंसर में ये नहीं लिख देंगे कि आत्मा है, बट आप एसेंस लिख सकते हैं, of course soul of management लिख दीजिए, मार्क्स मिलेगा। आइए स्टूडेंट मैं उस टॉपिक पे ले चलूं, और वो टॉपिक है page number, page number next page पे ही I think, तो आप अगले पेज पर आ जाइए, पेज नंबर 33 पर। स्टूडेंट पेज नंबर 33 पर आ जाइए जहां कोऑर्डिनेशन दिया हुआ है। फिर मैं इसकी बारीकियों को समझाऊंगा क्योंकि कई बच्चे कोऑर्डिनेशन से थोड़ा कंफ्यूज होकर उसे कोऑपरेशन समझ लेते हैं। आप में से भी अभी मेरे समझाने के बाद बहुत सारे बच्चे समझ गए होंगे कि सर ये तो कोऑपरेशन जैसा ही है। देखो कोऑपरेशन जैसा है बट कोऑपरेशन नहीं है।
कॉपरेशन का मतलब प्योर होता है हेल्प करना। फिर आप कहोगे सर कोऑर्डिनेशन में भी वही है, लेकिन समझना स्टूडेंट, कॉपरेशन और कोऑर्डिनेशन, मैं इस टॉपिक को कराने से पहले थोड़ी सी डिफरेंसेस कर ही दूँ। कॉपरेशन का मतलब होता है सेल्फलेसली, सुविच्छा से, वॉलेंटरली किसी की मदद कर देना। जब एक व्यक्ति आपसे मदद की उम्मीद नहीं करता मगर फिर भी आप उसकी मदद करते हो, एक वॉलेंटरी तरीके से मदद करते हो, तो आप उसकी मदद को कॉपरेशन बोल सकते हो। मगर एक ऑर्गेनाइजेशन में आप ये नहीं बोल सकते एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट की कॉपरेशन कर रहा है, नहीं, दूसरा डिपार्टमेंट उससे उम्मीद करता है। डेलिबरेटली एक सिस्टम बना हुआ है कि भैया एक डिपार्टमेंट तुमको उसकी मदद करनी ही करनी है, यह सिस्टम बना है, यह सिस्टमैटिक प्रोसेस है किसी को हेल्प करना। इसलिए वॉलेंटरली जब आप किसी की मदद करते हैं अपने इच्छा से तो कॉपरेशन है, मगर एक सिस्टम बना करके एक डेलिबरेट प्रोसेस के अंदर जहाँ आपको करना ही करना है उसे, उसकी, उसको हेल्प आउट और उसको सपोर्ट, ताकि एक ऑर्गेनाइजेशन का कॉमन, अ, गोल प्राप्त हो सके। ये यूनिटी ऑफ यूनिफॉर्मेशन लाना ही लाना है आपके अंदर, यूनिफॉर्म करना ही करना है सारी चीजों को, तो इसको कोऑर्डिनेशन बोलते हैं। यानी कोऑर्डिनेशन एक डेलिबरेट फंक्शन है, यानी ये बनाया गया है, ये प्लान्ड तरीके से तय किया गया है कि एक विभाग, एक व्यक्ति, एक मैनेजर दूसरे विभाग, दूसरे व्यक्ति, दूसरे मैनेजर को कोऑर्डिनेट करेगा। कोऑर्डिनेट करने से ऑर्गेनाइजेशन का कॉमन गोल प्राप्त होगा। इसलिए कोऑपरेशन थोड़ा सा अलग है इसके, क्योंकि कॉपरेशन सेल्फलेसली वॉलेंटरली तौर पे किसी की मदद करना होता है, कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेशन एक डेलिबरेट प्रोसेस है। तो इसलिए यहां पर डेलिबरेट शब्द देखने के लिए भी मिलेगा। डेलिबरेट का मतलब होता है प्लान तरीके से जानबूझकर तय किया हुआ सिस्टमैटिक ढंग से, यह कोऑर्डिनेशन है। आइए मैं पढ़ा दूं, फिर एक, एक बड़ा इंटरेस्टिंग का मैं आपको एग्जाम्पल भी बनाऊंगा तो आपको समझ आएगा ज्यादा अच्छा। चलिए अब यहां पर आइए, देखिए कोऑर्डिनेशन का एक टॉपिक है यहां पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट, दिस इज कोऑर्डिनेशन। अब कोऑर्डिनेशन में मैं एक लाइन, अ, रीड कर दूं तो कि, ताकि आपको समझ भी आना स्टार्ट हो जाए। ये देखिए यहां पर कह रहा है apart from these five functions, वही पॉस्ट डीसी की बात बोल रहा है, पांच फंक्शंस अभी जो हम लोगों ने पढ़ा, these five functions post DC, there is one more important functions which every manager has to perform. कह रहा है वो पांच फंक्शंस के अलावे जो पॉस्ट डीसी पढ़ा था उसके अलावे भी एक फंक्शन है जो हर मैनेजर को फॉलो करना है, एंड that is coordinations. और कह रहे हैं यहां पर दिस इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशंस, हर व्यक्ति को करना है। कह रहा है it is not only the functions but it is the essence of the management. वही आप सोल लिख सकते हैं, आत्मा लिख सकते हैं, ये एसेंस ऑफ द मैनेजमेंट है। तो स्टूडेंट इसके अंदर होता क्या है आप पढ़ सकते हैं, अभी तक जितनी भाषणबाजी मैंने अभी की है कोऑर्डिनेशन के ऊपर, आप देखेंगे वहां सारी बातें लिखी हुई हैं। मैं एक बार और थोड़ा सा रीड कर दूं। तो process by which manager synchronises the activities of the different department is known as coordination. Synchronise करने का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, कि बांधना वो सारे काम हर डिपार्टमेंट को एक धागे में बांधना, जैसे माला तैयार होता है एक धागे में लाना कोऑर्डिनेटेड तरीके से, ताकि ऑर्गेनाइजेशन का एम प्राप्त हो जाए।
अब स्टूडेंट मैं एक आपको एग्जांपल लेता हूं, क्यों जरूरी है। आखिर आपको लगेगा कि सर ठीक है कोऑर्डिनेशन है, लेकिन क्यों जरूरी है? हालांकि जरूरी है, बट क्यों जरूरी है, इसका कोई लॉजिक भी तो होना चाहिए। स्टूडेंट अब आप सोचो, एक ऑर्गेनाइजेशन में कई सारे डिपार्टमेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं कुछ डिपार्टमेंट्स आपको ले लूं, मैं कुछ डिपार्टमेंट्स, अ, कुछ एग्जांपल के तौर पे कुछ डिपार्टमेंट्स ले लेता हूं ताकि आपको समझा सकूं। अब जैसे मान लीजिए यहां पर मैं आपको लेकर के आ रहा हूं कि कुछ डिपार्टमेंट्स हैं हमारे पास। जैसे एक मैं कह देता हूं कि हमारे पास है purchase department, purchase for example student यहां पर मैं सबसे पहले लूं नंबर वन पे मान लीजिए एक परचेज डिपार्टमेंट है, परचेज डिपार्टमेंट, और मैं एक और ले लेता हूं दूसरा डिपार्टमेंट, यहां पर है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। आपको दिख रहा होगा दो डिपार्टमेंट मैंने रख लिया। उसके बाद मैं तीसरे नंबर पे रख दूं आपका मान लीजिए सेल्स डिपार्टमेंट, और एक मैं और चौथे नंबर पे रख देता हूं फाइनेंस डिपार्टमेंट। फाइनेंस डिपार्टमेंट हम लोग का है एक फंक्शन और। तो ये चार डिपार्टमेंट बना दिया स्टूडेंट मैंने, दैट is finance department, और ये चार फंक्शंस, अ, फंक्शनल डिपार्टमेंट मैंने यहां पर तैयार कर दिया। आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, मैं और थोड़ा बड़ा कर दूं, ये अब आपको परफेक्टली दिख रहा होगा। ये चार डिपार्टमेंट। अब मान लीजिए आपको पता होगा कस्टमर से डील करता है सेल्स डिपार्टमेंट। अब ये रहा आपका सेल्स डिपार्टमेंट। सेल्स डिपार्टमेंट बाजार के अंदर ग्राहकों पे मिलता है और डिमांड चेक करता है या क्रिएट करता है। अब बाजार के अंदर सेल्स डिपार्टमेंट को पता चला रही यार मेरे प्रोडक्ट को तो मांगने वाले बहुत हैं, बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे हैं, खूब सारे लोग डिमांड कर रहे हैं। अब जैसे ही सेल्स डिपार्टमेंट ने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को बोला, भैया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट मुझे फिनिश गुड्स यानी सारे सामान बना करके दो, मेरे पास खूब सारे कस्टमर हैं। किसने बोला? सेल्स डिपार्टमेंट ने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को बोला कि मुझे बना करके दो, मैं बेचूंगा, कंपनी का फायदा होगा। अब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट बोलता है अच्छा ठीक है। अब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को आपको पता बनाने के लिए चाहिए रॉ मटेरियल्स। अब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने तुरंत परचेज डिपार्टमेंट को कहा, परचेज डिपार्टमेंट, परचेज डिपार्टमेंट बुला रहा है, कह रहा है परचेज डिपार्टमेंट आप रॉ मटेरियल खरीद करके मुझे दीजिए ताकि वो रॉ मटेरियल ला करके हम अपना प्रोडक्शन कर सके और सेल्स डिपार्टमेंट को दे सके। यही तो है कोऑर्डिनेशन। और परचेज डिपार्टमेंट बोलता है ठीक है सेल्स डिपार्टमेंट, ठीक है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, मैं अभी फाइनेंस डिपार्टमेंट से बात करता हूं कि फाइनेंस डिपार्टमेंट मुझे पैसा दे ताकि मैं रॉ मटेरियल खरीद सकूं।
और फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास किसने फोन किया? परचेज डिपार्टमेंट ने फोन किया, बोला फाइनेंस डिपार्टमेंट पैसे दीजिए। सेल्स डिपार्टमेंट ने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को प्रोडक्शन करने के लिए बोला है क्योंकि सामान चाहिए, और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने मुझे रॉ मटेरियल खरीदने के लिए बोला है तो मुझे पैसा दीजिए। अब देख सकते हैं स्टूडेंट, बेचने का काम सेल्स डिपार्टमेंट का होता है, लेकिन हर डिपार्टमेंट एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। अगर यहां पर कोऑर्डिनेशन की कमी हुई तो सेल्स डिपार्टमेंट ग्राहक होने के बावजूद नहीं बना पाए, सामान बेच पाएगा अगर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट उसे बना करके नहीं देगा। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट बना ही नहीं पाएगा अगर परचेज डिपार्टमेंट उसके लिए रॉ मटेरियल नहीं खरीद पाएगा। रॉ मटेरियल तब तक नहीं खरीदा जा सकता है परचेज डिपार्टमेंट के द्वारा जब तक फाइनेंस डिपार्टमेंट उसके लिए उचित समय पर पैसे का व्यवस्था नहीं कर पाएगा। तो क्या सारे डिपार्ट, ऐसे और बड़े सारे डिपार्टमेंट है, ये समझाने के लिए क्या सारे डिपार्टमेंट्स के बीच में कोऑर्डिनेशन जरूरी है या नहीं है? तो आपके दिमाग में आंसर आएगा जी हाँ, कोऑर्डिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये कोऑर्डिनेशन नहीं हुआ स्टूडेंट तो ऑर्गेनाइजेशन का एक कॉमन गोल क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। इसलिए कोऑर्डिनेशन is essence. तो आप समझ गए इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशंस, यानी कोऑर्डिनेशंस क्या है, कोऑर्डिनेशन is must, यानी यहां पर कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी है, कोऑर्डिनेशन is essence आप सब लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट समझने के लिए हम लोगों ने समझ लिया कि कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी है। अब कोऑर्डिनेशंस के ऊपर बहुत डिटेल चर्चा है, यानी कोऑर्डिनेशंस के ऊपर इसके फीचर्स, इसके इंपॉर्टेंस और इसकी नीड क्यों है ऑर्गेनाइजेशन में, वो सारे पॉइंट्स भी हम लोग को पढ़ना है। बट इतनी बातें समझने के बाद मैं आपको बता सकता हूं कि अगर आप सेल्फ भी रीड कर लेंगे तो ये टॉपिक बहुत आसानी से समझ लेंगे। बट फिर भी क्योंकि मेरा काम है समझाना, इसलिए मैं फास्ट रीडिंग कराता हूं ताकि आज की क्लास में ये कोऑर्डिनेशन वाली टॉपिक को हम लोग पूरी कर लें। आइए स्टूडेंट फटाफट चलते हैं अपने कोऑर्डिनेशंस की ओर वापस से, और मैं वापस से आपको पेज पर लेकर के आऊंगा और कोऑर्डिनेशंस के लिए जहां हम लोग पढ़ रहे थे वापस आ जाएं। तो स्टूडेंट वापस से आ गए हम लोग कोऑर्डिनेशंस पर, और आपको मैं बोलूंगा कि आप आ जाइए पेज नंबर 34 पर, जहां coordination the essence of management के ऊपर बात लिखी हुई है। एक टॉपिक है जो कि एग्जामिनेशंस में कई बार आ चुका है, इसलिए मैं आपको बोलूंगा। कह रहा है coordination is the essence of management, और ये क्वेश्चन आ गया कि भैया एक्सप्लेन करो कि how coordination is the essence of management. थोड़ा मैं फास्ट रहूंगा क्योंकि बहुत सारी मेजर चीजें मैंने आपको समझा दी है और मैं आपको बार-बार बोल चुका हूं, ओनली हेडिंग्स, क्या याद करोगे? ओनली हेडिंग्स, अंदर के एक्सप्लेनेशंस नहीं, अंदर के एक्सप्लेनेशंस आपको रीड करना है। जितने ज्यादा पॉइंट बना पाओगे, एक एक पॉइंट बनाओगे उतने मार्क्स मिलेंगे। हेडिंग एक डालो, उसके बाद उसके एक्सप्लेनेशंस को पॉइंट वाइज पॉइंट लिखो। टूटी फूटी लैंग्वेज उतनी अच्छी लैंग्वेज आपकी नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हेडिंग्स अगर नहीं बनी तो फिर समझ लीजिए मार्क्स नहीं बनेगा। इसलिए हेडिंग्स आपको याद करना जो आपकी किताबों में ये ब्लू कलर से बनी हुई हेडिंग्स। तो देखेंगे क्या, तो देखेंगे इसमें कह रहा है कोऑर्डिनेशन एक एसेंस होता है मैनेजमेंट का। अब बात है कि क्यों, कैसे, समझाइए इस टॉपिक को। तो देखिएगा सबसे पहले कह रहा है कि यहां पर मैं एक रीड कर दूं, coordination brings unity of action and integrates the different activities of the organisation. कितनी अच्छी बात बोला, brings unity of action student, brings unity of action, यहीं से खत्म हो गया ये तो, कि यूनिटी ऑफ एक्शंस लेकर आता है और इंटीग्रेट करता है जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के एक्टिविटीज हैं उनको। इसलिए ये आत्मा है, इसीलिए प्राण है, इसलिए एसेंस ऑफ मैनेजमेंट है। चलिए अब उसको प्रूफ करने के लिए कुछ कुछ पॉइंट्स हम लोग रीड करेंगे। हेडिंग्स पर जोड़ रहेगा स्टूडेंट। कह रहा है coordination is needed to perform all the functions of management. अब इसके नी-, नीचे की बहुत ज्यादा आपको रीडिंग नहीं करनी है, आप बस इतना लिख दीजिएगा एग्जामिनेशन में कि कोऑर्डिनेशन क्यों एसेंस है। तो पहला पॉइंट सपोर्ट में हम लोग लिख रहे हैं because it is the, it is needed to perform all the functions of management, यानी पॉस डीसी, जितने भी पॉस डीसी हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग, डायरेक्टिंग, इन सबको परफॉर्म करने के लिए कोऑर्डिनेशन चाहिए, क्योंकि कोऑर्डिनेटेड एफर्ट नहीं रहेगा तो सारे के सारे फंक्शंस बेकार हो जाएंगे। यहां पर आप देख सकते हैं चित्र के माध्यम से आपको यहां समझाया हुआ, आप देख सकते हैं जितने भी प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग और ये सारी चीजें हैं, मैं थोड़ा छोटा कर दूं ताकि चित्र आपको पूरा दिखे। ये देखिए आपका सामने चित्र, तो जितने भी आपके planning, organising, staffing, directing, controlling, इनके बीच में बना हुआ है कोऑर्डिनेशन, यानी कोऑर्डिनेशन के माध्यम से ही सारे फंक्शन परफॉर्म किए जा सकते हैं, इसलिए कोऑर्डिनेशन का इंपॉर्टेंस है। तो पहला पॉइंट आपका क्लियर हो गया, that is coordination is needed to perform all the functions of management. जैसे अब मैं बोल रहा हूं ऑल द फंक्शंस, तो आपको समझ आना चाहिए फंक्शंस का मतलब होता है पॉस डी सी। चलिए स्टूडेंट, सेकंड पॉइंट को सपोर्ट में हम लोग डाल रहे हैं। अच्छा और बताओ, अभी सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ एग्जामिनर को, एग्जामिनर कह रहा है और बताओ क्यों एसेंस है, तो आप दूसरे पॉइंट सपोर्ट में लिख रहे हैं, कह रहे हैं कि coordination is required at all the levels of management. अब आपको लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट याद आ रहा होगा, top level, middle level, lower level, यानी तो इन तीनों लेवल पे कोऑर्डिनेशन की जरूरत है, हर मैनेजर को कोऑर्डिनेशन करने की जरूरत पड़ती है, इसलिए भी ये एसेंस ऑफ मैनेजमेंट है। बाकी आप रीडिंग देख सकते हैं यहां पर कि हर लेवल पे चाहिए, एट ऑल द लेवल्स को अपने दिमाग में आप रखेंगे, बाकी बहुत एक्सप्लेनेशंस आपको इसके अंदर याद करने की जरूरत नहीं है, इसलिए बस इतना रख लीजिएगा कि coordination is required at all the levels of management, और नीचे आप लिख सकते हैं it is required at top level, middle level and lower levels of the management. बस इतना लिख करके आप छोड़ देंगे तो भी चलेगा, अगर आप एक एक रीडिंग भी करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। थर्ड नंबर सपोर्ट में एग्जामिनर का मन नहीं भरा, एग्जामिनर कह रहा है और बताओ, आप कह रहे हो और बताएंगे, हम तो पढ़ करके आए हैं। तो coordination is the most important functions of an organisation. अब देखिए कुछ नहीं समझ आया तो कह रहा है most important functions of the management. अरे भैया चर्चा ही इसी पर चल रही है कि कोऑर्डिनेशन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन है, एसेंस है, उसी के सपोर्ट में करना है मैं आंसर, और उसी के आंसर में ही लिख दिया। तो business studies आप समझ गए होंगे स्टूडेंट, एक लिखने की कला है। कई बार सेम बातों को सेम तरीके से ना लिख करके कई बार लिखेंगे और बात एक ही होगी, मतलब एक ही होगा। अभी पढ़ाते हैं इसमें कई बार मैं दिखाऊंगा आपको, आपको लगेगा सर अननेसेसरली ये तो रिपीटेशंस हो रहा है शब्दों का, लाइनों का। बिल्कुल स्टूडेंट, यही तो business studies है, कला, अगर आपको लिखने आ गया तो मार्क्स एग्जामिनर दे करके जाएगा आपको, यानी आपको लिखने की कला आनी चाहिए। सेम बात को कैसे लिखे, कई तरीके से लिखे, तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो आपको भी कुछ नहीं लिखना, आपको लास्ट में कुछ नहीं समझ आया तो आपने लिख दिया वो एसेंस है, क्योंकि वो सबसे महत्वपूर्ण फंक्शंस है मैनेजमेंट का। बस ये तीन बातों से आप एग्जामिनर को सेटिस्फाई करोगे। कौन-कौन सी तीन बातें, तो आप देखिए मैं छोटा कर दिया यहां पर ताकि आपको दिख सके तीनों बातें। कौन-कौन सी तीन बातें कि सबसे पहले कोऑर्डिनेशन हर फंक्शंस को पूरा करने के लिए चाहिए, कोऑर्डिनेशंस हर लेवल पे चाहिए, और कोऑर्डिनेशन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शंस है मैनेजमेंट का, इसलिए उसे हम लोग एसेंस ऑफ मैनेजमेंट कहते हैं। चलिए इसका कंक्लूजन नीचे दिया हुआ है, उसे आप एक बार फटाफट देख लें और यहां पर आप फास्ट रीडिंग कर लेंगे। वही सारी बातें हैं जो आपको मैंने अभी तक बोली हैं, तो आप अपने किताब से इसे क्या कर लेंगे, रीड कर लेंगे। रीड करते ही आपको समझ आ जाएगा, नया कुछ भी नहीं है इस नीचे वाले कंक्लूजन वाले पॉइंट पे स्टूडेंट। तो ये हम लोगों ने, अ, कोऑर्डिनेशंस का एक और हिस्सा सीख लिया। अब आगे बढ़ते हैं इसके अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ लिया, सबसे पहले कोऑर्डिनेशंस क्यों एसेंस ऑफ मैनेजमेंट है। चलिए स्टूडेंट नीचे चलिए हम लोग, और अगले लेवल पे आ गया कि कोऑर्डिनेशन का नेचर बताइए, कोऑर्डिनेशंस का फीचर बताइए। अगले पेज पे आएंगे स्टूडेंट, नेक्स्ट पेज पर, और पेज नंबर बताऊं 35, 35 पेज नंबर पे आएंगे आप। नेचर ऑफ कोऑर्डिनेशन ये आपके सामने स्क्रीन पर दिख। तो कोऑर्डिनेशंस के अब हम लोग को पढ़ने हैं स्टूडेंट फीचर्स। अब फीचर्स में आपको याद आता होगा स्टूडेंट, जब मैनेजमेंट का फीचर्स मैंने पढ़ाया था तो दो तीन फीचर्स को मैंने कहा था आप रट लीजिए। वो कौन-कौन से फीचर्स थे? एक मैंने कहा था परवेसिव। परवेसिव का मतलब याद आ रहा है अभी कि भूल गए हो? ये पांचवी लेक्चर है, अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था। परवेसिव का मतलब होता है जो कि हर जगह लगता हो, यानी applicable everywhere in all type of organisation at all level of management. तो क्या कोऑर्डिनेशंस के लिए यही बात बोली जा सकती है कि नहीं, कि कोऑर्डिनेशन भी एक परवेसिव फंक्शंस है। ये परवेसिव है, यानी हर लेवल पे चाहिए, हर टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में चाहिए, क्योंकि कोऑर्डिनेशन के बगैर तो कुछ हो ही नहीं सकता। कोऑर्डिनेटेड एफर्ट नहीं होगा, सब अपने अपने मन से करते रहेंगे, ऑर्गेनाइजेशन डूब जाएगा। यानी परवेसिव वाली बात आपको याद आती होगी, परवेसिव फंक्शंस है, यानी हर जगह है। तो मैं सीक्वेंस में नहीं पढ़ाऊंगा, वो सारा चीज जो आसान आसान सा है पहले उसे दिखा देता हूं उसके अंदर नेचर और फीचर्स के अंदर, ताकि आपको समझ आए। तो सीधे आप आइए, अ, पॉइंट नंबर 4 पर फीचर्स में, इसी के पॉइंट नंबर 4 में, और देखेंगे वो पॉइंट आपको दिख गया यहां पर कि coordination is a pervasive function. जैसे दिखा आपको पुरानी वाली बात याद आ गई। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो वो अंडरलाइनिंग भी मैं करा दूं, coordination is universal function, is it, it is recorded at all the levels of in all departments and to perform all the functions Due to interdependence of various activities on each other. वही सारी बातें कह रहा है स्टूडेंट कि ये यूनिवर्सल फंक्शन है, यानी हर जगह लगता है, हर लेवल पे लगता है, हर डिपार्टमेंट पे लगता है, और ऐसा इसलिए लगता है और हर फंक्शंस को करने में लगता है, और ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि सारी चीजें एक दूसरे पर निर्भर हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, यानी इंटरडिपेंडेंट है। इसलिए पहला फंक्शन परवेसिव फंक्शन रख लेना स्टूडेंट, रट लेना एकदम अच्छे से, क्योंकि हर चैप्टर में आएगा परवेसिव परवेसिव करके। परवेसिव अहम हिस्सा बना लीजिए अपने आंसर लिखने के तरीके में। दूसरा हम लोगों ने मैनेजमेंट इज कंटिन्यूअस पढ़ा था, याद आ रहा है, कंटिन्यूअस लगातार, आपको ही पता है। कोऑर्डिनेशन के ऊपर भी वही सेम बात कह सकते हैं हम लोग। क्या कोऑर्डिनेशन एक बार कर दोगे तो चलेगा? एक बार सारे लोग आपस में यूनाइटेड एफर्ट्स लगा दो तो चलेगा? नहीं, निरंतर जब तक ऑर्गेनाइजेशन है, जब तक काम चल रहा है, तब तक यूनिटी ऑफ एफर्ट्स चाहिए। इसलिए कोऑर्डिनेशन को हम लोग ये भी बोलते हैं कि कंटिन्यूअस प्रोसेस है। जस्ट उसके ऊपर में देखिए, management sorry coordination is a continuous process, क्योंकि हर जगह ये कंटिन्यूअस लगातार चल, चलाते रहना पड़ेगा। और उसके लिए देखिए सिंपल भाषा में क्या बात कह रहा है, never ending function, non ending functions, कभी ना रुकने वाला फंक्शंस है, हमेशा लगाते चलना है आपको। ठीक है, कहीं ज्यादा कहीं कम होगा, मगर हमेशा लगाना पड़ेगा आपको। हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है, अंदर का एक्सप्लेनेशन आप स्वयं कर सकते हैं। तो दो पॉइंट पढ़ लिया हम लोगों ने इसके फीचर्स में। अब आइए स्टूडेंट, अब शुरू से हम लोग पढ़ते हैं। ये दो क्योंकि आपने पहले पढ़ रखा था तो मैंने आपको वो रीड करा दिया। अब आते हैं शुरू से। सबसे पहले कह रहा है coordination integrates the group efforts. आपको पता है, इसके डेफिनेशन पढ़ते वक्त भी हम लोगों ने पढ़ा। इंटीग्रेट का मतलब सबको एक साथ पिरो देना, इंटीग्रेट सबको इकट्ठा करा देना, इंटीग्रेट कर देना, जोड़ देना, इसको कहते हैं हम लोग। तो क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में खूब सारे ग्रुप एफर्ट्स हो रहे हैं तो उन्हीं को करना। ये सारी भाषणबाजी अभी तक चल रही है स्टूडेंट, कुछ नया नहीं बोल रहा हूं मैं, इसलिए सिर्फ और सिर्फ इसकी हेडिंग इंपॉर्टेंट है, अंदर के एक्सप्लेनेशन आपके अपने चलेंगे। तो कह रहा है coordination integrates the group efforts, और एक्सप्लेनेशंस में एक दो लाइन आप लिख सकते हैं। The concept of coordination always applied to group efforts, there is no need of coordination when only single individual is working. देखो साफ कह रहा है ग्रुप है तो ही कोऑर्डिनेशन है, क्योंकि एक व्यक्ति आपस में अपने आप से थोड़ी कोऑर्डिनेट करता है, तो जहां जहां ग्रुप है वहां वहां कोऑर्डिनेशन की जरूरत है, इसलिए इसे it integrates the group effort बोला जाता है। तो ये भी एक इसका फंक्शन है। एक दो लाइन में एक्सप्लेनेशन मोर देन इनफ है, बाकी आप नीचे रीड करोगे तो आसानी से आपको समझ आएगा, मतलब मैं आपको समझाता चल रहा हूं। अगला कह रहा है कोऑर्डिनेशन अगर है तो ये बात सुनिश्चित हो जाता है कि सारे लोग का एफर्ट्स में यूनिटी होगी, एकता होगी, ये फिक्स हो जाएगा अगर कोऑर्डिनेशन है तो, यानी इंश्योर करता है, ये गारंटी देता है। यहां पर देखिए लिख रहा है पॉइंट नंबर टू पर, इसके अगले नेचर पे कि इंश्योर यूनिटी ऑफ एफर्ट्स, यानी यूनिटी ऑफ एफर्ट्स को सुनिश्चित करता है, गारंटी देता है कि हो ही जाएगा। कह रहा है coordination always emphasis on unifying the efforts of the different individuals because of conflicting efforts may cause damage to the organisation. वही बात बोल रहा है स्टूडेंट, कई तरीके से सेम बात लिख रहा है। कह रहा है कि ये यूनिटी ऑफ एफर्ट्स को गारंटी करता है कि होगा ही होगा, सारे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के एफर्ट्स एक दूसरे से जुड़ते हैं ताकि कॉमन गोल प्राप्त हो सके, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो कॉन्फ्लिक्ट के कारण ऑर्गेनाइजेशन में डैमेज हो सकता है। तो वही इस पॉइंट को यहाँ पर ये रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है। स्टूडेंट यहाँ पर एक टॉपिक दे रहा है इंश्योर यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, उसका मतलब भी ऑलमोस्ट सेम होता है। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मतलब एक ही दिशा में सारे लोग चलते हैं ताकि ऑर्गेनाइजेशन की गोल को प्राप्त किया जा सके। यहां पर बोल्ड लेटर में लिख भी रहा है coordination ensure all the department work hand in hand and create balance in all the department, it acts as binding force of all the department. देखिए स्टूडेंट, कुछ ऐसे शब्द हैं जिनको आप याद कर लेंगे तो आपको आंसर बनाने में बहुत मजा आएगा, जैसे it acts as binding force in all department, binding force यानी जो जोड़ता है। बाकी एक एग्जांपल यहां पर जो दे रहा है, ऐसा ही एग्जांपल हम लोगों ने ऑलरेडी कर रखा है, तो आप देख सकते हैं उसी तरीके का यहां पर एग्जांपल एक और बनाया हुआ है। तो ये भी पॉइंट हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम लोग थोड़ा आगे और बढ़ेंगे, पांचवें पॉइंट पर आएंगे फीचर्स के अंदर, जिसके अंदर कह रहा है coordination is the responsibility of all manager. बताइए, ऑल लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट का पॉइंट पढ़ाने के बाद दोबारा इस पॉइंट की क्या जरूरत थी कि भैया हर लेवल पे जब जरूरत है तो हर मैनेजर की जरूरत है। पर फिर भी मैंने बोला लिखने का एक कला है, एक पॉइंट और मिल गया, आपको मार्क्स मिल जाएगा। आप भी लिख सकते हैं यहां पर coordination is not the task of only top level manager but working at different levels to coordinate the activities of organisation, यानी हर मैनेजर का जिम्मेदारी है चाहे कोई सा भी लेवल हो। हालांकि इस पॉइंट को हम लोगों ने परवेसिव वाले पॉइंट में भी पढ़ा है, मगर फिर भी एक नया पॉइंट बनाया तो अच्छा ही है, सेम बात पढ़ करके कई बार नंबर मिल रहे हैं। तो मार्क्स देने का ही सब्जेक्ट है, ये मार्क्स देता है लेता नहीं है, मगर फिर भी कुछ बच्चे इसे टफ बना देते हैं, प्रण ले लेते हैं शुरू में ही कि हम इस आसान विषय को इतना टफ बना देंगे कि हम खुद नंबर कम लेकर के आएंगे। तो ऐसा नहीं करना है, आसान है, हेडिंग्स याद करना स्टार्ट करिए। और लास्ट जो इसका फीचर है स्टूडेंट, कह रहा है coordination is a deliberate function. ये मुझे बड़ा बढ़िया पॉइंट लगता है, इसलिए लगता है क्योंकि शुरुआत भी मैंने यही कहा था, याद होगा मैंने अभी कॉपरेशन पढ़ाते वक्त आपको डिफरेंस कराया था। कॉपरेशन एक वॉलेंटरी एफर्ट था, कॉपरेशन मदद करना सुविच्छा से वॉलेंटरी, लेकिन ये एक डेलिबरेट है। डेलिबरेट का मतलब होता है जानबूझकर सोच समझकर प्लान करके कोई चीज तय करना, that is deliberate. और निश्चित तौर पे ऑर्गेनाइजेशन में कि आप सबके मर्जी पर नहीं छोड़ा जा सकता है, अपने मर्जी से मदद करने का होगा तुम मिलजुल के काम कर लीजिएगा, नो, आपको बताया जाता है ये सिस्टम है जिसमें आपको कोऑर्डिनेट करना ही करना है, इसलिए डेलिबरेट फंक्शंस बोला गया। तो याद रखिएगा दिस इज डेलिबरेट फंक्शंस। और यहां पर इसके एक्सप्लेनेशन में every manager tries to coordinate the activities of our organisation to avoid confusion and chaos, यानी कंफ्यूजन ना हो, कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो। Without coordination efforts of individuals can not be united and integrated. अगर कोऑर्डिनेशन नहीं हुआ तो सबके एफर्ट्स को यूनाइटेड और इंटीग्रेटेड नहीं कर सकते। देखो स्टूडेंट, चार लाइन का ये टॉपिक है, बाकी हेडिंग याद करोगे तो देखोगे नीचे में सब जगह वही रिपीटेशन चल रहा है, वही रिपीटेशन चल रहा है, वही रिपीटेशन चल रहा है। तो इससे आपको ये भी ज्ञान समझ आ रहा होगा कि business studies में अगर लिखने की कला आ गई तो एग्जामिनर को मार्क्स देना ही पड़ेगा। तो ये टॉपिक था nature, features, characteristics of coordinations का।
अब हम लोग इससे आगे बढ़ रहे हैं, एक और टॉपिक है कोऑर्डिनेशन से related, and that is importance and need. तो बड़ा, अ, सिंपल सा टॉपिक है, मैं इसे फास्ट करूंगा क्योंकि इतनी टॉपिक पढ़ने के बाद, इतने सारे टॉपिक पढ़ने के बाद इसका सिर्फ और सिर्फ रीडिंग मात्र ही ये टॉपिक आपका खत्म कर देगा, क्योंकि सारी चीजें आप ऑलरेडी पढ़ करके रखे हैं और आपको लगेगा कि सर अननेसेसरी बहुत सारा पॉइंट बनाया हुआ है इसके अंदर, ये तो सारी चीजें पढ़ चुके हैं। बिल्कुल बेटा, अगर आपने फीचर्स पढ़ लिया, अगर आपने डेफिनेशन पढ़ लिया, अगर आपने नेचर पढ़ लिया, अगर आपको उसका क्यों वो जरूरत है, एसेंस क्यों वो पढ़ लिया, तो इंपॉर्टेंस वो सब कुछ कवर्ड हो चुका है, बस रीड कर लीजिए आप इसको। कह रहा है क्यों जरूरत है कोऑर्डिनेशन की या उसका महत्व क्या है, नीड या फिर उसका महत्व क्या है। तो आप समझिए, मैं आपको बताता चलूंगा इन टॉपिक्स के द्वारा और आपको समझना है और अपने किताब में आप चाहेंगे तो कहीं कहीं लिख सकते हैं। सबसे पहले कह रहा है ग्रोथ इन साइज। आपको पता है कि ऑर्गेनाइजेशन जैसे जैसे बड़ा होता चलेगा उतने उतने लोग आते चलेंगे उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उतने उतने डिपार्टमेंट्स बनते चलेंगे उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो जब एक ऑर्गेनाइजेशन बड़ा होगा तो ज्यादा लोग होंगे, ज्यादा डिपार्टमेंट्स होंगे, तो जैसे ग्रो करता है ऑर्गेनाइजेशन उसके अंदर कोऑर्डिनेशन की जरूरत सबसे प्रबल हो जाती है, ज्यादा जरूरत होती है। एक सिंगल व्यक्ति अगर अपना काम कर रहा है कम कोऑर्डिनेशन की जरूरत है, दो लोग कम कोऑर्डिनेशन, तीन लोग कम कोऑर्डिनेशन, लेकिन अगर हजार हजार लोग, पांच पांच हजार लोग एक साथ एक ऑर्गेनाइजेशन में आने लगे, ऑर्गेनाइजेशन का साइज बढ़ने लगे, तो कोऑर्डिनेशन की जरूरत भी बढ़ने लगेगी। ये आप देख सकते हैं, the need of coordination increases with the increase in the size of the organization, because in large organization there are more number of persons working, each individual has his own needs and objectives, so there is more need to bring together और synchronize the efforts of these employees towards the common goal. बाकी सारी चीजें आपने पढ़ी है। तो अगर ऑर्गेनाइजेशन बड़ा होते चल रहा है तो कोऑर्डिनेशन जरूरी है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया स्टूडेंट हम लोग को। मैं इसमें थोड़ा सा यहां से लेकर यहां तक ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप यहां तक जरूर समझ लेंगे, एक एक लाइन आपको याद करनी है बस। उसके बाद आप समझ सकते हैं फंक्शनल डिफरेंशिएशन। फंक्शनल डिफरेंशिएशन क्या होता है ऑर्गेनाइजेशन स्टूडेंट, मैंने अभी आपको बताया था सेल्स डिपार्टमेंट, परचेज डिपार्टमेंट, आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट, आपका पर स्टोर डिपार्टमेंट, खूब सारे डिपार्टमेंट होते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं फंक्शनल डिपार्टमेंट। तो एक ऑर्गेनाइजेशन में क्योंकि कई प्रकार के फंक्शनल डिपार्टमेंट होते हैं, डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट, डिफरेंशिएशन है, तो खूब सारे डिपार्टमेंट अलग-अलग काम करने वाले हैं, तो फंक्शनल डिफरेंशिएशन को सुचारू ढंग से चलाने के लिए उनके बीच में कोऑर्डिनेशन होना जरूरी है। एक ही तो है नहीं कि सिर्फ बनाना है, सिर्फ बनाना है, तो सिर्फ अगर बनाना ही होता, मैन्युफैक्चरिंग एक डिपार्टमेंट सिर्फ होता तो कोऑर्डिनेशन क्या हो सकता, कम होती। लेकिन क्योंकि खूब सारे फंक्शनल डिपार्टमेंट है, उसी को बोल रहा है फंक्शनल डिफरेंशिएशन, खूब सारे हैं, तो उसके लिए उनके बीच में कोऑर्डिनेशन जरूरी है। तो ये भी पॉइंट बिल्कुल क्लियर है। आप देख सकते हैं the functions of organisation are divided into different departments, बहुत सारे डिपार्टमेंट है, सेक्शंस एंड डिवीजन्स है, and each department works in isolation by giving more importance to its objective. और हर डिपार्टमेंट अपने अपने में काम करता है, अपने ऑब्जेक्टिव्स को ध्यान में रखते हुए, लेकिन हर डिपार्टमेंट आपस में इंटरलिंक्ड होता है। इंटरलिंक्ड कैसे होता है मैंने समझा दिया, इसलिए उनके बीच में कोऑर्डिनेशन जरूरी है। कह भी रहा यहां पर, but in actual practice these departments are interlinked and interdependent. हर कोई आपस में इंटरडिपेंडेंट है, इंटरलिंक्ड है, इसलिए कोऑर्डिनेशन इनके बीच में होना चाहिए। तो ये भी पॉइंट क्लियर हो गया स्टूडेंट। और अगला पॉइंट आ रहा है स्टूडेंट, that is specialisation. अब स्पेशलाइजेशन का मतलब क्या होगा आपको पता होगा, इसको मैं बोलूंगा स्टूडेंट काबिल। कुछ लोग होते हैं काबिल। तो एक ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर हर व्यक्ति, हर डिपार्टमेंट, हर मैनेजर अपने आप को काबिल समझता है। कहता अरे मैं फिनांस का, चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलेगा मैं फिनांस का बॉस हूं, सीईओ बोलेगा नहीं सब कुछ मेरे हिसाब से चल रहा है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोलेगा सब कुछ मेरे हिसाब से चल रहा है, सेल्स डिपार्टमेंट बोल रहा है मैं नहीं बचूंगा तो तुम्हारी तनख्वाहें नहीं आएंगी। ये सारे लोग अपने आप में एक्सपर्ट होते हैं और सारे एक्सपर्ट अपने आप को काबिल समझते हैं। अगर हर कोई अपनी अपनी दिशा में जाने लगा तो दिक्कत आएगी। तो स्पेशलाइजेशन का मतलब क्योंकि सारे अपने आप को स्पेशलाइज समझते हैं, सारे अपने आप को एक्सपर्ट समझते हैं, तो उनके बीच में कोऑर्डिनेशन जरूरी है। नहीं कोऑर्डिनेशन हुआ, सब अपने आप को ही स्पेशलाइज समझने लगे तो ऑर्गेनाइजेशन डूब जाएगा। इसलिए स्पेशलाइजेशन के साथ कोऑर्डिनेशन भी होना जरूरी है। आइए फटाफट रीड कर ले। इसके अंदर कह रहा है in, in large and modern organization there is high degree of specialization and the specialist or expert feel that they are only the qualified people. कह रहा है कि हर स्पेशलिस्ट और एक्सपर्ट समझता है कि वही सिर्फ काबिल है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो इसलिए and they always take right decision in right direction. उनको लगता है कि हम ही सारा डिसीजन राइट ले रहे हैं, इसलिए जितना ज्यादा there are number of specialist working in organisation और सब अगर अपने हिसाब से चलने लगे तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा। वही बात कह रहा है, if all work them, if all of them work in their own way it will result in chaos and confusion. इसलिए जो मेन लाइन है स्टूडेंट पढ़ने वाली, मैं कलर बदल रहा हूं इसके लिए, so there is need to coordinate the activities of all the specialist. Her specialist के एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करना है ताकि वो कॉमन डायरेक्शन में जा सके और मैक्सिमम बेनिफिट प्राप्त कर सके अपने ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। तो ये तीन पॉइंट उसके नीड और इंपॉर्टेंस को बनाता है कि ऑर्गेनाइजेशन बढ़ रहा है तो जरूरी है, खूब सारे डिपार्टमेंट से इसलिए कोऑर्डिनेशन, और खूब सारे एक्सपर्ट है इसलिए कोऑर्डिनेशन की जरूरत है, नीड है। तो स्टूडेंट आज की क्लास में ये सारे टॉपिक्स हम लोगों ने कवर कर लिया। 95% ये चैप्टर समाप्त हो चुका है, मगर इसके काम नहीं खत्म है। इसके अंदर कुछ टॉपिक्स बचे हैं छोटे मोटे जो मैंने पीछे स्किप कराए हैं, वो कराना है मुझे। और उसके बाद जो मेजर चीज कराना है स्टूडेंट वो है केस स्टडीज कैसे हैंडल आउट होगा। तो इस टॉपिक को मैं स्टूडेंट बोलूंगा फटाफट आप भी जाकर के रिवाइज कर सकते हो। business studies में रिवाइज और लगातार पढ़ना बहुत जरूरी है, आप उसे रिवाइज कर लीजिए, अच्छे से कर लीजिए, ताकि इसके बाद जब मैं आपसे केस स्टडीज पढ़ाना स्टार्ट करूं स्टूडेंट, तो वो केस स्टडीज आपको बहुत अच्छे से समझ आए, क्योंकि एक चैप्टर कराने के बाद ही मैं आपको बता सकता हूं कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जामिनेशंस में और कैसे केस स्टडीज को लिखने का तरीका। अभी आपने पिछले क्लासेस में कुछ होमवर्क कुछ बच्चों ने मुझे भेजा था, बट उनके लिखने के तरीकों में काफ़ी प्रॉब्लम है, तो वो भी मुझे सिखाना है कि आंसर अटेम्प्ट कैसे करना, बनाना कैसे है, कैसे केस स्टडीज़ को समझना होता है, कितने टाइप के केस स्टडीज़ आ सकते हैं, वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे आने, आने वाले क्लासेस के अंदर, जब ये चैप्टर पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा। तो एक क्लास और लगेगा इस चैप्टर को समाप्त करने में, उसके बाद आगे की सारी प्रोसेस हम लोग तय करेंगे। तो thank you very much for watching. Again, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन तो पक्का दबाइए क्योंकि उसी से आपको नोटिफिकेशंस जाता है। और दूसरा, आप मेरे एप्लीकेशंस को जरूर डाउनलोड कर ले क्योंकि आपके डाउट्स के लिए वो एप्लीकेशन बहुत जरूरी है। प्लस जो accountancy के अंदर या बिजनेस के अंदर या आगे आने वाले दिनों के अंदर अगर economics में स्टार्ट करता हूं तो उसके भी नोट्स मैं उसी एप्लीकेशंस के जरिए दूंगा। Okay, that's enough for today. Tata, bye bye, see you in next.